आपको पता है मोधी जी का फंडमेंटल योगी अधित्यनाथ को भी करनाटक बुला लिए रोड सो रैलिय करवाने के लिए लेकिन क्या आपको पता है जिस तरीक से आज कई दीनों से मनिपूर में दंगा चल रहा है यहां की अतंकियों जैसे दंगा हमले करवाय जा रहा है कई लोग यहां पे मारे जा चुके हैं लेकिन दोनों महराज जी को लग रहा है थोड़ा सा भी कि वहां पे जाकर हम कुछ करें यहां वहां के सुधार करें मोदी जी अलग रहे लिया कर रहा है राहुल कंधी अलग रहे लिया कर रहा है यह लोग जो भी कर रहा है न सिर्फ अपने लिये कर रहा है चुनावी रणितिया अपने लिये बना रहा है यहां लोग बार बार दावा कर रहा है कि वहाँ लोग मरे जा रहा है, दांगा हो रहा है, दिन में ही फाइरिंग हो रहा है, दिन में ही गोले दागे जाग रहा है, कितना का घड उजड गया, लेकिन मोधी जी को कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, वो अपने चुनावी रणनिती में चल रहा है, यहां तक कि कॉंग तरीक से देखा जा रहा है तो करनाटक में अखलेस यादो भी सप्पा के जो निदा है वो भी कोंग्रेस के सपोर्ट में चले गए वहाँ पर भी करनाटक के अंदर उन्होंने भी रैलिया करी और जिस तरीक से यूपी से योगिया देत्यनाद भी गये वो भी रोट सो करें द मोदी जी को कुछ करना चाहिए लेकिन मोदी जी साजिस करवा रहा है सायद इसलिए वहाँ का कोई सवाल जवाब नहीं उठ रहा है यहां तक तबा तोड रहे लिया चल रही है तो करनाटक में 224 सीटे हैं और कभी कभी दावा किया जा रहा है बिजेपी के तरब से कि सबस बढ़ रही है और खातम हो रही है ऐसा यह लोगों का दावा चल रहा है तो सबसे ज्यादा चुनावी रांटिया देखा जा रहा है तो बिजेपी के तरब से तयार किया जा रहा है मिटिंग चल रहा है ताकि कैसे उस सीट को अपने तरब किया जाया और सभी के जीता जाया लेकिन मनिपूर में दंगा हो रहा है वो किसी को नहीं दिख रहा है यहां तक कि वहां बताया जा रहा है कि कई दिनों से दंगे फसाद यूँ ही चल रहे थे और कई-कई बीजेपी नेता दावा भी करे लेकिन कोई भी सक के दाइरे में कुछ भी नहीं हुआ और ना ही अभी तक सवाल उठाया गया है ऐसे ही दांगा के खतम होने के बाद में सवाल उठाया जाएगा ऐसा लोग दवा कर रहे हैं तो देखने वाली बात है कि करनाटक सरकार कब तक इस चीज को देखती है वहां के लोग मरे जा रहे हैं लेकिन कोई भी पुछने वाला नहीं है ऐसा चल रही है इस चुनावी रणनेतिया को लेकर और करनाधेद में जिस तरीक से 10 मई को चुनाव होने वाला है उसका अलग ही रणनेति तयार किया जा रहा है तो 224 सीटे उपर एलान चल रहा है तो किसकी हाथ में कितना सीटे आ रही है ओपिनियन पोल में भी बता दिया गया 110 स 122 सीटे आ रही है कॉंग्रेस की और 74 से 85 सीटे तक आ रही है बिजेपी की तो देखने वाली बात है कि इसमें से सच्चाई केतना है और कितने सीट पर मतदान होता है कितने वोट आती है वो तो 10 मई और 13 मई को ही पता चलेगा तो आपको क्या लगता है मनिपूर के बारे मे कैसे परदान मत्री को समझना चाहिए और विचार करना चाहिए नीचे कॉन बक्स में हमें ज़रू बताए और आपने अभी तक चानल को सब्सक्राइब ने किया वाय तो कर सकते हैं